जब जब फ़िल्म मेकिंग की बात आती है, कुछ कैरेक्टर्स और कुछ एक्टर्स ऐसे होते हैं जिन्हें हम आसानी से और इतने हल्के में नहीं ले सकते। लेकिन कुछ एक्टर्स ऐसे होते हैं जिनका नाम ही काफ़ी होता है फ़िल्मों को बड़ा बनाने के लिए। और अगर मैं बात करूँ नेटफ्लिक्स का अभी अभी एक नया ट्रेलर आया जिसे बोला जा रहा है किलर सूप। बोला नहीं जा रहा, नाम ही है उसका किलर सूप। और उसके अंदर इंडियन फ़िल्म इंडस्ट्री के दो बड़े दिग्गज एक्टर्स यानी कि Konkona Sen Sharma और साथ में आपको नज़र आएँगे हमारे फेवरेट Manoj Bajpayee. भाई, जब जब Manoj Bajpayee स्क्रीन पे कुछ लेकर आए हैं तो भाई फाड़ ही दिया है। इस बार भी मुझे वही लग रहा है क्योंकि नेटफ्लिक्स की एक नई सीरीज़ है जिसका नाम है किलर सूप। उसका ट्रेलर आउट हो गया और क्या ही बाकमाल एक्टिंग देखने को मिली ट्रेलर के अंदर। और मतलब ऑनेस्टली बोलूँ, मुझे एक अच्छा सस्पेंस देखने को लग रहा है, कोई एक किलर ड्रामा लग रहा है जिसके अंदर हमें Konkona Sen Sharma भी उनकी पार्टनर बनती हुई नजर आ रही हैं, दोनों हस्बैंड वाइफ भी नजर आ रहे हैं, डबल रोल भी नजर आ रहा है, भर भर के ड्रामा नजर आ रहा है इसके ट्रेलर के अंदर। एंड इस ट्रेलर ने, मैं ऑनेस्टली इंटरेस्टेड नहीं था ये ट्रेलर देखने के लिए, बट मैंने देखा तो मुझे देखने के बाद अब क्यूरोसिटी ये हो रखी है कि ये एक्चुअली इसके अंदर होगा क्या, पूरी कहानी क्या है, डबल रोल भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो मतलब मेरी क्यूरोसिटी ज़रूर बढ़ गई है। तो आप लोगों को मैं एक ही सलाह दूंगा कि ये ट्रेलर एक बार देखना ज़रूर। अगर ये ट्रेलर देखोगे ना, मैं गारंटी देता हूं कि 90% percent of the people will be converted to this, कि जैसे ये आती है 11 जनवरी को मुझे जाके ये देखनी है। And I think one of the very finest web series is coming up on our track. बहुत देर से कुछ अच्छा नहीं आ रहा था, तो अभी कुछ अच्छा आने की उम्मीद जगी है, तो इसको गंवाना नहीं चाहिए। एंड लिटरली बड़ा ही मज़ा आया मुझे ट्रेलर देख के। Certainly one of the best trailers in the previous times. अगर मैं पिछले कुछ टाइम की बात करूं या मासी सिनेमा को हटा दिया जाए तो ये सर्टेनली अभी तक का बेस्ट ट्रेलर मैं बोलूँगा। कसम से जाके देख लो, you are not going to regret this video watching it. मतलब कसम से बोल रहा हूँ, उसको जब तुम देखोगे ना एक बार के लिए तो तुम्हें ऐसे लगेगा कि भाई साला ट्रेलर में ही फिल्म दिखा दी है। कसम से, मतलब मज़ा आ गया यार। इतनी कसमें मैंने वैसे नहीं खाई कभी, लेकिन ये ट्रेलर को देख के निकल रही है। लेकिन एक चीज़ तो मैं बता देता हूँ, जब जब Manoj Bajpayee ने अच्छी एक्टिंग करी है, कहा जाता है कि मासी सिनेमा को ज़्यादा तवज्जो दी है ऑडियंस ने, लेकिन इस बार हो सकता है ऑडियंस Manoj Bajpayee की तरफ झुके, because कहा जाता है कि जब इस तरीके का कोई सिनेमा हमें देखने को मिला है ना, ऑडियंस ने बहुत सराहा है। और मेरे ख्याल से ये एक लकी चार्म साबित हो सकता है नेटफ्लिक्स के ऊपर आना Manoj Bajpayee का। और बहुत से दूसरे एक्टर्स को, जैसे गोविंदा हैं, बहुत सारे एक्टर्स जो आज रास्ता ढूंढ रहे हैं लेकिन अच्छे एक्टर हैं, उनके पास वेब सीरीज़ करना या ओटीटी करना एक अच्छा प्लेटफॉर्म बन के साबित होगा। तो ये एक छोटा सा मैसेज था, अगर कहीं तक पहुंचती है ये वीडियो। लेकिन मैं यही कहूँगा कि प्लीज़ जाके एक बार ट्रेलर ज़रूर देखना, मज़ा आ जाएगा तुम लोगों को, कसम से।